Welcome to our channel Fantasy Fortune. इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं Chennai Super Kings versus Kolkata Knight Riders IPL match जो खेला जाएगा एम ए चिदम्बरम स्टेडियम में। क्या हो सकती है पॉसिबल प्लेइंग 11, क्या रहेगी स्मॉल लीग की टीम, ग्रैंड लीग की क्या टीम्स रहने वाली है, क्या होंगी मेरी इस मैच की प्रेडिक्शंस, सब हम इसी वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो पूरी वीडियो देखिएगा, आपको मजा आने वाला है। तो सबसे पहले अगर आप लोग हमारी वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो हमारे साथ टेलीग्राम चैनल पर जरूर जुड़ जाइएगा। ये हमारा टेलीग्राम चैनल है, Fantasy Fortune के नाम से है, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, साथ के साथ मैं कमेंट सेक्शन में पिन कर दूंगा, उसी के थ्रू जुड़िएगा। सर्च करके मत जुड़ना क्योंकि फेक चैनल्स काफी सारे हमारे नाम के। और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए, जैसे वीडियो आएगी आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगी। तो अगर हम बात करें वेन्यू की, तो चेन्नई में मैच खेला जाएगा। अभी तक यहां पर जो 126 मैचेस खेले गए हैं, टॉस का उतना क्रूशियल फैक्टर रहा नहीं है क्योंकि बैटिंग फर्स्ट करते हुए छियासठ बार टीम जीती है और जो है अट्ठावन बार चेजिंग टीम जीती है, और एवरेज जो फर्स्ट इनिंग का स्कोर रहता है वो एक सौ अट्ठावन का रहता है। इस सीजन भी काफी मैचेस हुए हैं। जो पहला मैच हुआ था यहां पर वो हाई स्कोरिंग मैच हुआ था जिसमें चेन्नई ने 12 रन से मैच जीत लिया था। दूसरा जो मैच हुआ था वो राजस्थान ने जीत लिया था 3 रन से, यहां पर जो है राजस्थान ने जो है 175 रन डिफेंड कर लिए थे। फिर एक लो स्कोरिंग मैच आया जहां पर जो है सनराइजर्स ने 134 रन बनाए और वो सीएसके ने चेस कर लिए। आ, फिर एक हाई स्कोरिंग मैच आया, यहाँ पर जो है 200 रन जो है वो चेज हो गए थे, पंजाब ने कर लिए थे चेज। फिर एक लो स्कोरिंग मैच आया जिसमें मुंबई ने जो है एक सौ उनतालीस रन ही बनाए और वो चेज कर लिए थे। और यहाँ पर जो लास्ट मैच हुआ है चेन्नई ने एक सौ सड़सठ रन बनाए थे और जो है वो डिफेंड कर लिया था। तो ओवरऑल देखें तो बहुत हाई स्कोर जो है मैचेस नहीं हुए हैं, तो मुझे लगता है इस मैच में जो है 160 से 165 रन वाला स्कोर जो है देखने को मिल सकता है और स्पिनर्स को मदद मिल सकती है चेन्नई में, तो इस चीज का ध्यान रखना है। तो स्पिनर्स इंपॉर्टेंट बन जाते हैं आज के गेम के लिए। अगर हम बात करें हेड टू हेड की, तो केकेआर ने 9 मैच जीते हैं, चेन्नई ने जीते हैं 18। इस सीजन भी दोनों टीम का एक मैच हो चुका है जिसमें जो है चेन्नई ने 235 रन बनाए थे, जवाब में जो है केकेआर ने 186 रन बनाए थे। टॉप परफॉर्मर की बात करें तो रहाणे ने इकहत्तर नाबाद किए थे, दुबे ने 50, कॉनवे ने छप्पन, गायकवाड़ ने पैंतीस। जो चारों टॉप फोर हैं, चारों ने के चारों ने परफॉर्म किया था। जवाब में फिर यहाँ पर जो है केकेआर की तरफ से जेसन रॉय ने इकसठ किए थे, रिंकू ने जो है तिरपन नाबाद किए थे, तुषार देशपांडे ने 2 विकेट और महेश तीक्षणा ने 2 विकेट निकाले थे इस मैच में। अगर हम बात करें चेन्नई की तरफ से तो कोई खास चेंज होता हुआ नजर नहीं आ रहा है। यहाँ पर महेश पथिराना और यहाँ पर जो है रायडू का जो है इंपैक्ट प्लेयर का स्वैप हो जाएगा और कोई चेंज होता हुआ नजर नहीं आ रहा है। बेन स्टोक्स जो है वो अवेलेबल हो गए हैं, फिट हो गए हैं, लेकिन इस टीम में जगह बनना जो है मुश्किल लग रहा है क्योंकि टीम काफी अच्छा कर रही है और चेन्नई बहुत सारे चेंजेस करना पसंद नहीं करती है, तो मुझे नहीं लगता कोई खास चेंज होता हुआ अभी के लिए नजर आ रहा है।
अगर हम बात करें कोलकाता की, तो कोलकाता के लिए डू और डाई मैच है। वैसे तो समझो काफी मुश्किल है, लेकिन अगर आज का मैच हार गए फिर तो एलिमिनेटेड हो जाएंगे इस टूर्नामेंट से। तो आज का मैच इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर जो है हर्षित राणा की जगह अगर उमेश यादव फिट हो जाते हैं तो वो खेलते हुए नजर आ सकते हैं, अदरवाइज और कोई चेंज होता हुआ यहां से भी नजर नहीं आ रहा है। सुयश शर्मा जो है वो एज इम्पैक्ट प्लेयर की तरह आपको खेलते हुए नजर आ जाएंगे। अगर हम बात करें चेन्नई के एनालिसिस के ऊपर, तो अभी दूसरे नंबर पर है, बारह में से सात मैच इन्होंने जीते हैं और आज अगर मैच जीत जाती है, ठीक है ना, अगर कोई पंद्रह पॉइंट्स हैं और अगर आज का मैच जीत जाए तो सत्रह हो जाएंगे, जो फिर हाई चांसेस है कि ये टीम क्वालिफाई कर जाएगी। सो आज का मैच इंपॉर्टेंट है चेन्नई के लिए, जीतती है तो क्वालिफाई करने के चांसेस काफी ज्यादा हो जाएंगे। अगर इस टीम से मस्ट have pick की बात करें तो यहाँ पर जो है गायकवाड़ और कॉनवे दोनों ही मस्ट have pick है। गायकवाड़ अच्छा कर सकते हैं इस मैच में, तो कैप्टन वाइस कैप्टन की भी शानदार चॉइस है। यहाँ पर कॉनवे भी इंपॉर्टेंट है, कैप्टन वाइस कैप्टन की भी चॉइस रहेंगे दोनों। और अगर आप ग्रैंड लीग खेल रहे हैं और अगर आप देखते हैं कि सीएसके चेस कर रहा है तो आप सारे सीएसके के बॉलर लेके एक कॉम्बिनेशन ऐसा भी बना सकते हैं जिसमें गायकवाड़ कैप्टन और कॉनवे वाइस कैप्टन रख सकते हैं। फिर आएंगे रविंद्र जडेजा। रविंद्र जडेजा लगभग हर मैच में पॉइंट्स आपको डिसेंट पॉइंट्स दे ही रहे हैं, तो एक इंपॉर्टेंट पिक बन जाती है। और यहाँ पर चेन्नई में जो है काफी अच्छा कर सकते हैं, तो एक अच्छी पिक आपके लिए रहेगी। स्मॉल लीग में आप चाहें तो कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई कर सकते हैं। अगर हम बात करें यहाँ पर गुड पिक्स की, तो तुषार देशपांडे लगातार जो है विकेट्स निकाल रहे हैं, पर्पल कैप की रेस में भी चल रहे हैं, तो एक अच्छी पिक आपके लिए बन जाती है। पथिराना पथिराना जो है स्पेशली अगर पहले बॉलिंग आती है डेथ में, क्योंकि बॉलिंग करते हैं, तो अगर चेन्नई की पहले बॉलिंग आ जाती है तो उस केस में जो है पथिराना इंपॉर्टेंट होंगे। फिर अगर आप ग्रैंड लीग खेलते हैं तो इन्हें सीवीसी भी कर सकते हैं, बट ग्रैंड लीग में, स्मॉल लीग में नहीं, क्योंकि डेथ में विकेट निकाल सकते हैं। फिर आएंगे शिवम दुबे। शिवम दुबे का सिलेक्शन कम है, लेकिन पहले बैटिंग करते हुए शिवम दुबे जो है एक आपके लिए अच्छी पिक बन सकते हैं, क्योंकि तेजी से रन बनाते हैं और अच्छा कर सकते हैं। अगर हम बात करें गेम चेंजर पिक्स की, तो काफी प्लेयर्स ऐसे हैं जिनका सिलेक्शन कम है लेकिन अच्छा वो कर सकते हैं। रहाणे रहाणे का सिलेक्शन कम है इस मैच में, लेकिन केकेआर के अगेंस्ट लास्ट टाइम भी अच्छी पारी खेल कर आए थे और इसमें भी खेल सकते हैं। अगर जल्दी विकेट गिरता है तो रहाणे एक अच्छी पिक आपके लिए बन सकते हैं। फिर आएंगे मोइन अली। मोइन अली देखो यहाँ पर क्योंकि लेफ्टी बैट्समैन है दूसरी टीम में केकेआर के पास, तो मोइन अली का ऑफ स्पिन से यूज हो सकता है और सरप्राइज कर सकते हैं। अगर आप रिस्की पिक चाहते हैं ग्रैंड लीग के लिए कैप्टन की, तो यहाँ पर मोइन अली मोइन अली आज के मैच की एक बहुत बढ़िया मेगा ग्रैंड लीग की कैप्टन चॉइस बन जाते हैं। दीपक चार दीपक चार का सिलेक्शन कम है लेकिन स्विंग मिल रहा है, पिछले कुछ मैच में स्टार्टिंग में विकेट निकाल रहे हैं, तो ट्राई कर सकते हैं। महेश तीक्षणा महेश तीक्षणा एक ऐसा खिलाड़ी है जिसको स्मॉल लीग में भी कंसीडर कर सकते हो, क्योंकि सामने लेफ्टी बैट्समैन है, लास्ट टाइम भी दो विकेट्स निकाले थे, इसमें भी अच्छा कर सकते हैं। तो अगर ये खिलाड़ी को आप स्मॉल लीग में भी चाहें तो रिस्क लेकर ले सकते हैं। इस मैच में होने वाला है पचास हजार रुपए का फ्री गिव अवे। कहां पर होगा? होगा Vision11 ऐप पे। कल सर्वर इशू था, वो ठीक हो चुका है, आ, तो अब कोई इशू नहीं आएगा। तो यहां पर जो है आप Vision11 ऐप डाउनलोड कर लो, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। FORTUNE REFER CODE है F O R T U N E, उसके थ्रू डाउनलोड कर लेना। पांच सौ रुपए का साइन अप बोनस भी आपको मिल जाएगा।
अगर हम बात करें केकेआर की, सो केकेआर जो है अभी आठवीं पोजीशन में है, दस पॉइंट्स हुए हैं, बारह मैच इन्होंने खेले हैं और पांच जीती है और आज बाहर हो जाएगी अगर आज हार जाती है। वैसे अगर दोनों मैच जीत भी जाती है तो भी चौदह पॉइंट तक ही पहुंचेगी और मुझे नहीं लगता चौदह पॉइंट पे क्वालिफाई कर सकती है। लेकिन अगर आज हार गई तो ऑफिशियली एलिमिनेट हो जाएगी। तो इंपॉर्टेंट मैच है केकेआर के लिए। आ, इस सीजन काफी जो है साधारण कैप्टनशिप इनकी इनकी तरफ से मुझे नजर आई है। टीम ठीक थी, लेकिन अगर एक कोई अच्छा कैप्टन होता तो केकेआर टीम बेटर कर सकती थी इस सीजन। अगर हम बात करें यहाँ पर मस्ट have pick की, सो यहाँ पर रसल रसल इंपॉर्टेंट रहेंगे आ, क्योंकि यहाँ पर जो है बैटिंग बॉलिंग दोनों से कंट्रीब्यूशन कर सकते हैं। स्मॉल लीग में आप चाहें तो कैप्टन वाइस कैप्टन भी कर सकते हैं। आ, फिर आएंगे नीतीश राणा। नीतीश राणा खुद ओवर भी कर रहे हैं आजकल, जबकि केकेआर के बाद भर भर के बॉलिंग ऑप्शंस रहते हैं, बट फिर भी जो है एक दो ओवर पिछले कुछ मैच से नीतीश राणा कर रहे हैं। लास्ट मैच में पहला ओवर करने आ गए थे, छब्बीस रन दिए, लेकिन बैटिंग अच्छी कर रहे हैं, ये चीज माननी पड़ेगी। नीतीश राणा कैप्टनशिप चाहे जैसी कर रहे हो, बट बैटिंग अच्छी कर रहे हैं, तो एक अच्छी पिक बनती है। वरुण चक्रवर्ती वरुण चक्रवर्ती यहाँ पर जो है चेन्नई में अच्छा कर सकते हैं और, और बॉलिंग भी अगर आप इनकी तरफ से देखें तो सबसे अच्छी बॉलिंग यही कर रहे हैं, तो चक्रवर्ती एक अच्छी पिक बन जाते हैं। अगर हम बात करें कुछ अच्छे खिलाड़ी की यहाँ पर, तो यहाँ पर जेसन रॉय हैं। जेसन रॉय जो है, अगर यहाँ पर दीपक चहर को स्विंग ना मिला, देखो स्विंग मिलता है तो तंग कर सकते हैं, अगर स्विंग नहीं मिला तो जेसन रॉय आज जो है अच्छी इनिंग खेल सकते हैं। आ, फिर बात करते हैं यहाँ पर गुरबाज। गुरबाज आपको विकेट कीपिंग के पॉइंट्स देते हैं और जो है स्टार्टिंग में भी ताबड़तोड़ खेलते हैं, तो एक अच्छी पिक रहती है। फिर आएंगे यहाँ पर वेंकटेश अय्यर। अब वेंकटेश अय्यर का लास्ट मैच में अच्छी इनिंग खेली है, लेकिन स्टिल सिलेक्शन कम है, तो आप इनमें से किसी एक को ड्रॉप करके, इनमें से आप क्योंकि तीनों शायद ही ले पाओगे स्मॉल लीग में, आप दो ही प्लेयर ले पाओगे, तो एक को आप ड्रॉप कर सकते हैं। अगर आपको लगता है दीपक चहार को स्विंग मिलेगी तो आप ओपनर ड्रॉप कर सकते हैं, अदरवाइज जो है यहां पर वेंकटेश अय्यर को ड्रॉप किया जा सकता है। अब बात करते हैं गेम चेंजर पिक्स की। So Rinku Singh Rinku Singh last time भी रन कर रहे हैं और हर मैच में एक्चुअली देखा जाए तो रन कर रहे हैं, लेकिन इनको स्मॉल लीग में बहुत कम लोग लेते हैं, आ, लेकिन प्लेयर अच्छा है, जो परफॉर्मेंस कर रहा है, पॉइंट्स दे रहा है, तो आप इनको ले सकते हैं। सुनील नारायण सुनील नारायण जो है पिछले कुछ मैच में काफी मैचेस से विकेट ही नहीं मिले हैं इनको, आ, लेकिन प्लेयर अच्छे हैं और यहाँ पर सीएसके में यानी कि चेन्नई में जो है अच्छा कर सकते हैं सीएसके के अगेंस्ट। फिर आएंगे शार्दुल ठाकुर। शार्दुल ठाकुर कमाल का प्लेयर है, किसी भी मैच में आपको बैटिंग बॉलिंग दोनों से पॉइंट्स दे सकता है, लेकिन ट्राई ग्रैंड लीग में ही करना, स्मॉल लीग में रिस्की इसलिए है क्योंकि प्लेयर बहुत बढ़िया है, प्लेयर ये काफी अच्छा है, ये सारे मैच खेल के प्रॉपर इनका ऑलराउंडर वाला यूज करवाना चाहिए था, लेकिन कई मैच में नीतीश राणा इनसे ओवर एक एक भी नहीं देते हैं, तो ये एक बहुत ही जो स्मॉल लीग के लिए आ, दिक्कत की बात है, तो ग्रैंड लीग में आप इन्हें ट्राई कर लेना है। अगर हम बात करें मेरी इस मैच की प्रिडिक्शंस की, तो मुझे लगता है गायकवाड़ इस मैच में एक अच्छी इनिंग खेल सकते हैं। मोइन अली जो है अपनी ऑफ स्पिन से सरप्राइज कर सकते हैं। जेसन रॉय मैं मानता हूं आज के मैच में एक डिसेंट इनिंग खेल जाएंगे, अपफ्रंट एक ताबड़तोड़ इनिंग। पथिराना जो है विकेट्स निकालेंगे अगर पहले बॉलिंग आती है चेन्नई की। वरुण चक्रवर्ती अगर केकेआर की पहले बॉलिंग आती है तो वरुण चक्रवर्ती मुझे लगता है विकेट्स निकालेंगे। सुनील नारायण को फाइनली एक विकेट तो इस मैच में मुझे लगता है मिल ही जाएगा, क्योंकि काफी मैचेस से विकेट नहीं मिल रहे हैं, तो वो जो सूखा है वो आज खत्म हो सकता है। और विनर प्रिडिक्शन की बात करें तो मुझे लगता है चेन्नई ये वाला मैच विन कर जाएगी। आपको क्या लगता है कौन सी टीम विन करने वाली है, कमेंट करके जरूर बताइएगा। चलिए अब क्रिएट करते हैं अपनी स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग की टीम्स।
तो विकेट कीपिंग सेक्शन में तीन ऑप्शन है, यहाँ पर कॉनवे है, गुरबाज है, धोनी है। देखो धोनी अच्छा खेल रहे हैं आ, लेकिन इनकी बैटिंग कम आती है, लेकिन ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो क्योंकि सिलेक्शन काफी कम है। मैंने स्मॉल लीग में कॉनवे और गुरबाज दोनों को अपनी टीम में रखा है। बात करते हैं बैटिंग सेक्शन में नीतीश राणा, जेसन रॉय और गायकवाड़ को रखा है। आप चाहें तो जेसन रॉय की जगह या गुरबाज की जगह आप रहाणे, दुबे या अय्यर में से ट्राई कर सकते हैं। रिंकू को ग्रैंड लीग में कर सकते हैं, रायडू की फॉर्म अच्छी नहीं है, बहुत सारी टीम लगाते हैं तो एक आधी टीम में ट्राई कर सकते हैं। बात करते हैं यहाँ पर ऑलराउंडर सेक्शन में, तो रसल को लिया है, जड्डू को लिया है। मैंने यहाँ पर मोइन अली को अपनी टीम में रखा है। आप चाहें तो मोइन अली की जगह नारायण को भी ले सकते हैं या एक एक्स्ट्रा बैट्समैन जो है लेकर चल सकते हैं, लेकिन अभी के लिए हमने मोइन अली को रखा है। बात करते हैं बॉलिंग में, तो बॉलिंग में मैंने यहाँ पर तुषार देशपांडे, चक्रवर्ती को रखा है। अगर आती है चेन्नई की पहले बॉलिंग तो यहाँ पर थिराना को रखेंगे। महेश तीक्षणा को लेने का मन है, लेकिन ये टॉस के बाद डिसाइड करेंगे। दीपक चाहर पिछले कुछ मैच में अच्छा कर रहे हैं, इनको ट्राई कर सकते हैं। सुयश शर्मा अच्छा लेग स्पिनर है जो इंपैक्ट प्लेयर की तरह खेलता है, 330 पॉइंट दे चुके हैं, तो बुरी पिक नहीं है। हर्षित राणा को ग्रैंड लीग ट्राई कर सकते हैं, लेकिन अभी के लिए हमने पथिराना को रखा है। तो ये बन जाती है हमारी स्मॉल लीग की टीम। बात करते हैं कैप्टन वाइस कैप्टन की। सो कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए ऑप्शंस काफी सारे हैं इस मैच में। जड्डू हैं, यहाँ पर जो है रसल है, मोइन अली है ग्रैंड लीग के लिए, फिर गायकवाड़ है, कॉनवे है, सो काफी ऑप्शंस हैं। मैंने यहाँ पर अभी के लिए जो है वाइस कैप्टन जो है मैंने गायकवाड़ को किया है, कैप्टन मैंने जड्डू को किया है। तो ये बन जाती है अभी के लिए हमारी स्मॉल लीग की टीम। चेंजेस हो सकते हैं क्योंकि टॉस के ऊपर काफी इंपॉर्टेंट रहेगा ये वाला मैच। तो फाइनल टीम आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगी जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है। दो ग्रैंड लीग टीम्स क्रिएट करी है मैंने आपके लिए। टीम नंबर वन की बात करें सो गायकवाड़ को कैप्टन जैसा मैंने आपको बताया था, वाइस कैप्टन जो है हमने कॉनवे को किया है और बॉलर्स रखे हुए हैं हमने यहाँ पर सीएसके के। अगर पहले बॉलिंग आती है सीएसके की तो ये कॉम्बिनेशन अच्छा कर सकता है ग्रैंड लीग में। टीम टू की बात करें तो टीम टू में हमने मोइन अली को कैप्टन करके जड्डू को वाइस कैप्टन किया है, पांच ऑलराउंडर रखे हुए हैं और बॉलर्स पे ज्यादा फोकस किया है, तो ये बन जाती है हमारी टीम टू। आप इसी तरीके से मल्टीपल टीम्स क्रिएट कर सकते हैं और किसी एक प्लेयर को भी मल्टीपल टीम्स में कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हैं। उम्मीद करता हूं ये वीडियो आपको पसंद आई है। पसंद आई है तो लाइक करो, शेयर करो, कमेंट करके बताओ आपके हिसाब से बेस्ट चॉइस कैप्टन कौन होने वाला है। साथ के साथ यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए, जैसे ही वीडियो आएगी आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगी। All the best guys.